प्यारे बच्चों, class twelfth political science term one परीक्षा के लिए इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन बच्चों के रिक्वेस्ट पर आप लोगों को वीडियो के माध्यम से बता रहा हूं। शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अपने चैनल Economics+ पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही वीडियो को और बच्चों तक जरूर शेयर करें ताकि राजनीति शास्त्र के बच्चे इससे लाभान्वित हो सके। तो चलिए हम लोग आज कुछ नया सीखते हैं। चैप्टर का नाम है द्विध्रुवीयता का अंत, जिसमें अति लघुत्तरीय प्रश्नोत्तर है। पहला क्वेश्चन है, बर्लिन की दीवार का निर्माण एवं विध्वंस किस प्रकार की घटना कहलाती है? तो शीत युद्ध के उत्कर्ष के चरण दौर में सन 1961 में बर्लिन की दीवार खड़ी की गई। यह दीवार शीत युद्ध का प्रतीक रही। सन उन्नीस सौ नवासी में पूर्वी जर्मनी की जनता ने इसे गिरा दिया। यह जर्मनी के एकीकरण, साम्यवादी खेमे की समाप्ति तथा शीत युद्ध की समाप्ति की शुरुआत थी। दूसरा क्वेश्चन है, सन उन्नीस सौ नवासी में बर्लिन की दीवार के ढहने को द्विध्रुवीयता का अंत क्यों कहा जाता है? तो इसका आंसर होगा, द्विध्रुवीयता के दौर में जर्मनी दो भागों में विभाजित हो गया था, जहां पूर्वी जर्मनी साम्यवादी सोवियत संघ के प्रभाव में तथा पश्चिमी जर्मनी संयुक्त राज्य अमेरिका के प्रभाव में था। सन उन्नीस सौ नवासी में बर्लिन की दीवार के ढहने के बाद ही संपूर्ण विश्व में से सोवियत संघ का प्रभाव भी समाप्त हो गया तथा अब तक दो ध्रुवों में विभाजित विश्व एक ध्रुवीय हो गया। तीसरा क्वेश्चन है, दूसरी दुनिया के देश से आपका क्या तात्पर्य है अथवा समाजवादी खेमे के देशों से आप क्या समझते हैं? आंसर है, द्वितीय विश्व युद्ध के बाद विश्व दो गुटों में विभाजित हो गया। एक गुट का नेतृत्व पूंजीवादी देश संयुक्त राज्य अमेरिका कर रहा था। इस गुट में सम्मिलित देशों को पहली दुनिया के देश कहा गया। दूसरे गुट का नेतृत्व साम्यवादी देश समाजवादी सोवियत गणराज्य मतलब रूस कर रहा था। इस गुट के देशों को दूसरी दुनिया के नाम से अथवा समाजवादी खेमे के देश कहा जाता है। चौथा क्वेश्चन है, व्लादिमीर लेनिन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो व्लादिमीर लेनिन, व्लादिमीर लेनिन का जन्म सन 1870 को हुआ था। व्लादिमीर रूस के बोल्शेविक कम्युनिस्ट पार्टी के संस्थापक थे। ये सन 1917 की रूसी क्रांति के नायक थे तथा सन 1917 से 1924 की अवधि में सोवियत समाजवाद गणराज्य के संस्थापक अध्यक्ष रहे। ये मार्क्सवाद के असाधारण सिद्धांतकार थे। इन्हें संपूर्ण विश्व में साम्यवाद का प्रेरणा स्रोत माना जाता है। सन 1924 में इनका निधन हो गया। पांचवा नंबर क्वेश्चन है, सोवियत संघ की अर्थव्यवस्था में गतिरोध क्यों आया, कोई दो कारण बताइए। तो इसका पहला कारण है, सोवियत संघ ने अपने संसाधनों का अधिकांश भाग परमाणु हथियारों के विकास एवं सैन्य समा सैन्य साजो सम्मान में खर्च किया, जिससे सोवियत संघ में आर्थिक संसाधनों की कमी आ गई। सोवियत संघ को दूसरा कारण है, सोवियत संघ को पूर्वी यूरोप के अपने पिछलग्गू देशों के विकास पर अपने संसाधन खर्च करने पड़े, जिससे वह धीरे धीरे आर्थिक तौर पर कमजोर होता चला गया। छठा नंबर क्वेश्चन है, आपकी राय में सोवियत संघ के विघटन के दो मुख्य कारण क्या थे? तो पहला कारण है तत्कालीन सोवियत संघ के राष्ट्रपति मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा चलाए गए राजनीतिक एवं आर्थिक सुधार कार्यक्रम, और दूसरा है सोवियत संघ के गणराज्यों में लोकतांत्रिक एवं उदारवादी भावनाओं का उत्पन्न होना। सातवां नंबर क्वेश्चन है, मिखाइल गोर्बाचेव द्वारा किए गए कार्यों को संक्षिप्त में बताएं। तो मिखाइल गोर्बाचेव सोवियत संघ के अंतिम राष्ट्रपति थे। उन्होंने सोवियत संघ के पेरेस्ट्रोइका माने पुनर्रचना और ग्लासनोस्त खुलेपन की नीति में आर्थिक और राजनीतिक सुधार शुरू किए। उन्होंने संयुक्त राज्य अमेरिका के साथ मिलकर हथियारों की होड़ पर रोक लगाई। इन्होंने जर्मनी के एकीकरण में महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह किया। आठवां नंबर क्वेश्चन है, बोरिस येल्त्सिन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो बोरिस येल्त्सिन बोरिस येल्त्सिन रूस के प्रथम राष्ट्रपति चुने गए। उन्होंने सन उन्नीस सौ इक्यानवे में सोवियत संघ के शासन के विरुद्ध आंदोलन का नेतृत्व किया था किया तथा सोवियत संघ के विघटन में प्रमुख भूमिका निभाई। उन्होंने साम्यवाद से पूंजीवाद की ओर हुए संक्रमण के दौर रूसी लोगों को हुए कष्ट के लिए जिम्मेदार ठहराया गया। नौवां नंबर क्वेश्चन है, सोवियत संघ के विघटन के पश्चात स्वतंत्र गणराज्यों के नाम लिखिए। तो पहला गणराज्य है आपका रूस, दूसरा है बेलारूस, फिर है Ukraine, Armenia, Azerbaijan, Moldova, Kaza Kazakhstan, फिर है Kyrgyzstan, Tajikistan, Turkmenistan, Uzbekistan, Georgia, Estonia, Latvia और लिथुआनिया। अगला क्वेश्चन है, शॉक थेरेपी से आपका क्या अभिप्राय है? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों। तो शॉक थेरेपी का अर्थ है आघात पहुंचाकर उपचार करना। शॉक थेरेपी का अभिप्राय यह है कि धीरे धीरे परिवर्तन न करके एकदम आमूल चुल परिवर्तन के प्रयत्नों को लादना। रूसी गणराज्य में शॉक थेरेपी से परिवर्तन हेतु जल्दबाजी में निजी स्वामित्व, वित्तीय खुलापन, मुक्त व्यापार एवं मुद्राओं की आपसी परिवर्तनशीलता पर बल दिया। शॉक थेरेपी का यह मॉडल विश्व बैंक व अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष द्वारा निर्देशित था। ग्यारह क्वेश्चन है, पूर्व सोवियत संघ के इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल किसे कहा जाता है? तो सोवियत संघ के पतन के बाद अस्तित्व में आए नए गणराज्यों में शॉक थेरेपी मतलब आघात पहुंचाकर उपचार करना की विधि द्वारा अपनी अर्थव्यवस्था को सुधारने का प्रयास किया, लेकिन शॉक थेरेपी के फलस्वरूप संपूर्ण क्षेत्र की अर्थव्यवस्था नष्ट हो गई। रूस में पूरा का पूरा राज नियंत्रित औद्योगिक ढांचा चरमरा गया। लगभग 90% उद्योगों को निजी हाथों या कंपनियों को बेचा गया। इसे ही इतिहास की सबसे बड़ी गराज सेल कहा जाता है। बारहवां नंबर क्वेश्चन है, जोसेफ स्टालिन पर संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। तो Joseph Stalin Joseph Stalin Lenin के बाद सोवियत संघ के सर्वोच्च नेता और राष्ट्राध्यक्ष बने। इन्होंने सोवियत संघ का सन 1924 से उन्नीस सौ तिरपन तक नेतृत्व किया। इनके काल में सोवियत संघ में औद्योगिकरण को बढ़ावा मिला तथा खेती का बलपूर्वक सामूहिकीकरण किया गया। इन्हीं के काल में शीत युद्ध का प्रारंभ हुआ। तेरह नंबर क्वेश्चन है, मानचित्र में स्वतंत्र मध्य एशिया देशों को चिन्हित करें। तो पूर्वी मध्य यूरोप और स्वतंत्र राज्यों के राष्ट्रकुल का मानचित्र यहाँ पर दिया हुआ है। सोवियत संघ है, कजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है, मतलब जो जो भी आपका गणराज्य बने थे उसका नाम लिखा हुआ है। यहाँ पर भी यहाँ दर्शाया गया है कि स्वतंत्र मध्य एशिया देश ये हैं, उज्बेकिस्तान, ताजिकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान और तुर्कमेनिस्तान। चौदह नंबर क्वेश्चन है, मैंने किसी को कहते हुए सुना है कि सोवियत संघ का अंत समाजवाद का अंत नहीं है, क्या यह संभव है? तो यह सही है कि सोवियत संघ का अंत समाजवाद का अंत नहीं है। यद्यपि सोवियत संघ समाजवादी विचारधारा का प्रबल समर्थक था, उसका प्रतीक था, लेकिन वह समाजवाद के एक रूप का प्रतीक था। समाजवाद के अनेक रूप हैं और समाजवादी विचारधारा के उन रूपों को अभी भी विश्व के अनेक देशों ने अपना रखा है। दूसरे समाजवाद एक विचारधारा है जिसमें देश, काल और परिस्थितियों के अनुसार विकास होता रहा है और अब भी हो रहा है, इसलिए सोवियत संघ का अंत समाजवाद का अंत नहीं है। पंद्रह नंबर क्वेश्चन है, सोवियत और अमेरिकी दोनों खेमों के शीत युद्ध के दौर के पांच पांच देशों के नाम लिखिए। तो अमेरिकी खेमों के देश हैं संयुक्त राज्य अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, पश्चिमी जर्मनी और इटली। और दूसरा है सोवियत खेमे के देश है सोवियत संघ, पूर्वी जर्मनी, पोलैंड, रोमानिया और हंगरी। अब है बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर। बच्चों ये ये आपका एग्जाम में क्वेश्चन में 20 गो आपका बहुविकल्पीय प्रश्नोत्तर रहेंगे। तो इसमें पहला क्वेश्चन है, शीत युद्ध का सबसे बड़ा प्रतीक था, तो क्या था? तो बर्लिन की दीवार का खड़ा किया जाना। दूसरा है, बर्लिन की दीवार कब बनाई गई थी? तो 1961 में। शॉक थेरेपी अपनाई गई थी कब? 1990 में। पूर्वी जर्मनी के लोगों ने बर्लिन की दीवार गिराई कब? तो उन्नीस सौ नवासी में। सोवियत संघ के विघटन के लिए किस नेता को जिम्मेदार माना गया है? तो मिखाइल गोर्बाचेव को। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये बच्चों। सोवियत संघ के विभाजन के बाद विश्व पटल पर कितने नए देशों का उद्भव हुआ? तो पंद्रह देशों का। सातवां है, सामवादी गुट के विघटन का प्रमुख अंतर्राष्ट्रीय प्रभाव पड़ा, तो एक ध्रुवीय विश्व व्यवस्था का उदय। अगला क्वेश्चन है और लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, वर्तमान विश्व में कौन सा एकमात्र देश महाशक्ति है? तो वो है अमेरिका। तो ये थे चैप्टर टू राजनीतिक विज्ञान के क्लास ट्वेल्थ के महत्वपूर्ण क्वेश्चन। वीडियो को ज़रूरतमंदों को जरूर शेयर करें, क्योंकि परोपकार करने से ही अपना भी भलाई होता है और दूसरों का भी भलाई होता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए। Bye bye.